नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi. Laxmikanth की पार्ट 108 में आपका मैं स्वागत करता हूं। क्या क्या चीज़ें यहाँ पे देखने वाले हैं? Budget In Parliament के बारे में बात करेंगे। बजट जिसको एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट कहा जाता है, कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल इसके साथ डील करता है? Article 112। इसके अंदर क्या क्या चीज़ें आती हैं, एक्चुअली में एक बजट में पार्लियामेंट के सामने क्या क्या पेश किया जाता है, रेलवे बजट का क्या सीन था आज से दो साल पहले, इन सब चीज़ों के बारे में देखेंगे। बजट से रिलेटेड जो भी Consitutional Provisions हैं, मतलब कि कॉन्स्टिट्यूशन ने बजट के रिस्पेक्ट में क्या क्या बोला है एग्जीक्यूटिव को लेजिस्लेचर के सामने पेश करने के लिए। एग्जीक्यूटिव आपको पता है ना, council of ministers headed by prime minister, और लेजिस्लेचर मतलब लोकसभा राज्यसभा। तो ये Consitutional Provisions देखेंगे। और फाइनली Charged Expenditure क्या होता है। दो तरीके के एक्सपेंडिचर होते हैं, एक होता है Charged Expenditure, एक होता है एक्सपेंडिचर मेड। इन तीन चीजों को दोस्तों हम इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन, अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए आप चैनल पे ज्वाइन बटन दबा के इसके मेंबर भी बन सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन साथ साथ जो भी मैं पीडीएफ प्रोवाइड करता हूँ एडिटोरियल की, करंट अफेयर्स की, वो मैं आपको देता रहूँगा। अब सबसे अगर पहले शुरुआत की जाए तो बजट को हमारे संविधान में बजट नहीं कहा जाता, इसको बोला जाता है annual financial statement. Okay, budget नाम का शब्द कहीं पे भी संविधान में इस्तेमाल नहीं किया गया, बट पॉपुलर परसेप्शन में बजट ही यूज किया जाता है। एक्चुअली में इसका जो नाम है वो है आपका एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट और इसका जिक्र है in article 112 of the Indian constitution. अब बात आती है कि इस बजट में है क्या। बजट एक स्टेटमेंट है। कैसा statement? Estimated receipts and expenditure of the government of India, यानी आने आगे आने वाला जो फाइनेंशियल ईयर है। तो मान लीजिए एक फरवरी को बजट पेश किया हमारे फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने लोकसभा में, तो मतलब कि अगर फरवरी 2020 में पेश किया है तो ये जो बजट होगा ना, ये 2020-21 के लिए होगा, यानी कि अप्रैल 2020 से लेकर मार्च 2021 तक। तो निर्मला सीतारमन जी या कोई भी और फाइनेंस मिनिस्टर मान लीजिए कि फरवरी 2022 में बजट पेश करते हैं, तो वो कौन सा बजट पेश कर रहे हैं, मतलब किस साल के रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर को वो एस्टिमेट कर रहे हैं। वो एस्टिमेट कर रहे हैं आने वाले अप्रैल 2022 से लेके मार्च 2023 तक के। तो ये होता है आपका एक फाइनेंशियल ईयर। और बजट यानी कि एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट ये बताता है कि आगे आने वाले सालों में, मतलब आगे आने वाले साल में, फाइनेंशियल ईयर में कितना एस्टिमेटेड पैसा सरकार के पास आएगा और कितना एस्टिमेटेड खर्चा सरकार करेगी। तो रिसिप्ट और एक्सपेंडिचर, ये बिल्कुल लेमैन लैंग्वेज हो गई आपकी बजट की। लेकिन बजट में दोस्तों बहुत कुछ होता है। देखते हैं बजट में क्या क्या होता है। बजट में होता है भैया estimates of revenue and capital receipts. सबसे पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा रेवेन्यू और कैपिटल रिसिप्ट्स में क्या फर्क होता है।
अब मैं आपको यहाँ पे रेवेन्यू रिसिप्ट्स और कैपिटल रिसिप्ट्स को एग्जांपल से समझाता हूं। मान लीजिए भारत सरकार ने श्रीलंका की सरकार को 10 मिलियन डॉलर उधार पे दे रखा है और श्रीलंका की सरकार के साथ रेट फिक्स कर रखा है कि 2 या 3% हम आपसे इंटरेस्ट लेंगे। तो 10 मिलियन डॉलर इंडियन गवर्नमेंट ने श्रीलंका की गवर्नमेंट को दिया है। तो अभी 10 मिलियन डॉलर दिया है तो इंटरेस्ट पे दिया है, ब्याज पे दिया है। तो अब इस 10 मिलियन डॉलर पे श्रीलंका ब्याज चुकाएगा। तो वो जो ब्याज आएगा ना इस 10 बिलियन डॉलर पे श्रीलंका की तरफ से इंडिया के पास, वो किस में काउंट होगा? वो रेवेन्यू रिसिप्ट में काउंट होगा। तो ये रेवेन्यू रिसिप्ट हमारे लिए एक तरीके का बोनस हो जाता है। बोनस कैसे? कि भाई हमने किसी को लोन दिया था, अब जब हमने लोन दिया था तो वो कैपिटल Expenditure था, वो एक अलग चीज है, लेकिन जब उस लोन पे इंटरेस्ट आया तो वो इंटरेस्ट काउंट होगा रेवेन्यू रिसिप्ट में। पहली चीज। दूसरी बात करते हैं हम लोग कैपिटल रिसिप्ट की। कैपिटल रिसिप्ट क्या है? हमने वर्ल्ड बैंक से कोविड नाइनटीन के जूझने के लिए एक बिलियन डॉलर का लोन ले लिया, तो यह क्या हो गई? कैपिटल रिसिप्ट। लेकिन अब ये लोग हमको, ये लोन हमको फितूर में तो मिला नहीं है, फ्री में तो लिया मिला नहीं है। तो अगर ये लोन हमको फ्री में नहीं मिला है तो भाई हमें करना क्या होगा? हमें ये लोन तो वापस करना ही है वर्ल्ड बैंक को, साथ साथ इसके इंटरेस्ट भी वापस करना है। तो ये हो गई कैपिटल रिसिप्ट। यानी कि कैपिटल रिसिप्ट अगर आप गवर्नमेंट के टर्म्स में देखोगे या किसी प्राइवेट कंपनी के टर्म्स में देखोगे तो कैपिटल रिसिप्ट या तो हमारे एसेट्स को कम करती है या हमारी लायबिलिटी को बढ़ाती है। तो अगर सरकार ने वर्ल्ड बैंक से एक बिलियन डॉलर का लोन लिया है तो हमारी लायबिलिटी बढ़ी है ना, अब हमको वो एक बिलियन डॉलर वापस करने पड़ेंगे वर्ल्ड बैंक को इंटरेस्ट के साथ, तो हमारी लायबिलिटी बढ़ रही है। तो कैपिटल रिसिप्ट्स हमारी लायबिलिटी बढ़ाते हैं और एसेट्स कम करते हैं। जब एसेट्स कैसे कम करेंगे, इसको मैं आपको प्राइवेट कंपनी के एग्जांपल समझाता हूं। प्राइवेट कंपनी मान लीजिए मार्केट से लोन उठाती है, तो मार्केट से लोन उठाएगी या मार्केट से मान लीजिए पैसा उठाएगी, तो हो सकता है प्राइवेट कंपनी पैसा लोन पे ना उठा के ये बोले कि हाँ भाई मैं अपनी कंपनी का एक छोटा स्टेक आपको दे रहा हूं। तो मैं अपनी कंपनी का एक छोटा स्टेक अगर आपको दे रहा हूं, तो मान लीजिए मैं अपनी कंपनी का 10% आपको दे रहा हूं और आपसे 5 मिलियन डॉलर ले रहा हूं। तो इस केस में मेरे एसेट्स कम हुए, मेरे पास पैसा आया, कैपिटल रिसिप्ट आई है, लेकिन मेरे एसेट्स कम हुए क्योंकि मैंने अपनी कंपनी का 5% स्टेक दिया। तो इसलिए बोला जाता है कि कैपिटल रिसिप्ट में जो एसेट्स हैं वो कम होते हैं, लायबिलिटी बढ़ती है। और रेवेन्यू रिसिप्ट में ये दोनों नहीं होता, क्योंकि रेवेन्यू रिसिप्ट में हमने पहले जो लोन दिया था उस पर ब्याज खा रहे हैं। ये एग्जाम्पल समझा दिया। तो ये एस्टिमेट्स और revenue and capital receipts of government होना चाहिए, ज्यादा ही लंबा समझा दिया, आगे चलते हैं क्योंकि इकोनॉमी है ही इंटरेस्टिंग चीज दोस्तों, लेकिन समय बहुत लगता है। फिर बात करते हैं ways and means to raise the revenue. ये जो पैसा हमारे पास आएगा खर्चा करने के लिए, इसके लिए क्या वेज और क्या मीन्स अपनाने वाले हैं। एस्टिमेट्स ऑफ Expenditure, हमारा क्या खर्चा होने वाला है अगले साल में। एक बात और याद रखिएगा दोस्तों, जो गया साल है, जो पिछला साल है, जैसे कि फरवरी 2020 में अगर बजट आया है तो 2019 से लेकर 2020 यानी 1 अप्रैल 2019 से लेकर 31 मार्च 2020 तक का जो सरकार का खर्चा है ना, उसका भी ब्यौरा देगी सरकार बजट में, उसको भी बताएगी सरकार लोकसभा को राज्यसभा को कि देखिए ये खर्चा हुआ, आगे आने वाले साल में ये खर्चा होने वाला है।
तो एस्टिमेट्स ऑफ Expenditure आगे आने वाले समय का और ये जो साल गया है उसका दोनों का देना होगा, दोनों के रिसिप्ट के एस्टिमेटेड फिगर्स बताने होंगे। फिर देखिए यहाँ पे लिखा ही हुआ है, चौथा ही पॉइंट देख लीजिए, details of the actual receipts and expenditure of the closing financial year. Closing financial year में कितना पैसा आया और कितना Expenditure हुआ दोनों आपको बताना है, और उसके साथ साथ डेफिसिट ऑफ सरप्लस भी बताना है। तो जो क्लोजिंग फाइनेंशियल ईयर था उसमें डेफिसिट थी तो डेफिसिट क्यों थी, अगर सरप्लस था तो सरप्लस क्यों था, इन सब चीजों के बारे में बताना पड़ेगा। फिर economic and financial policy of the coming year, that is taxation proposals and prospects of revenue spending program and introduction of new schemes and projects. आपको पता है दोस्तों जब Budget आता है ना, सरकार बहुत सी स्कीम वो करती है, इंट्रोड्यूस करती है। मतलब कि Budget के समय पे सरकार एक्चुअली अपने पूरे साल का एजेंडा तय कर रही होती है, अपने आने वाले साल की फाइनेंशियल पॉलिसी तय कर रही होती है, जिसके लिए एक बहुत फेमस वर्ड है, बोला जाता है फिस्कल पॉलिसी। आपको पता है हमारे देश की मॉनेटरी पॉलिसी आरबीआई चलाती है, उसके बारे में अलग से बात करेंगे, कर भी चुका हूं मैं कई बार। और फिस्कल पॉलिसी बनाती है सरकार। फिस्कल पॉलिसी वैसे तो सरकार हर पूरे साल चलाती है, अपनी पॉलिसीज लाते रहती है, तो जरूरी नहीं है कि सरकार को अगर कोई स्कीम लेके आनी तो वो Budget में ही लेके आएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन बहुत सारी स्कीम्स को Budget के समय पर अलॉकेट किया जाता है, क्योंकि साल के शुरुआत में ही आपको एक एस्टिमेट देने वाला होता है कि भैया इस साल में हम ये खर्चा करेंगे, तो उस साल में आने वाली जो पॉलिसीज है उसको भी आपको एडवांस में डिसाइड करके रखना होगा। फिर टैक्सेशन प्रपोजल्स की क्या टैक्सेस हम लगाने वाले हैं, क्या टैक्सेस हम कम करने वाले हैं, पैसा हमारे पास कैसे आएगा, कैसे हम पैसे की स्पेंडिंग करेंगे, इन सब चीजों के बारे में Budget में होता है। 2017 तक दोस्तों जो रेलवे Budget था वो भी पेश किया जाता था। रेलवे Budget पेश किया जाता था, जनरल Budget पेश किया जाता था। और पहले 1924 से पहले जनरल Budget के साथ आता था आपका रेलवे Budget, लेकिन रेलवे Budget को जनरल Budget से सेपरेट कर दिया गया 1924 में ब्रिटिश राज के दौरान। ऐसा क्यों किया गया? ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि एक कमेटी की ऐसी रिकमेंडेशन थी और इस कमेटी का नाम था एक्वर्थ कमेटी। ये एक्वर्थ कमेटी बहुत ज्यादा न्यूज में थी जब 2017 में हमारी सरकार ने रेलवे Budget को जनरल Budget से जोड़ दिया। एक्वर्थ कमेटी जो रिपोर्ट आई थी 1921 में, उसने कुछ रीजंस बताए, कुछ ऑब्जेक्टिव्स बताए, जिससे ये बोला गया कि आप रेलवे Budget को जनरल Budget से सेपरेट कर दीजिए। क्यों? क्योंकि रेलवे उस समय पे एक बहुत बड़ी चीज थी। आज की डेट में दोस्तों देखिए तो जनरल Budget के सामने रेलवे का Budget कुछ भी नहीं है, बहुत छोटा अमाउंट है। बट उस समय पे 1924 में भाई रेलवे Budget बहुत बड़ा हुआ करता था। तो रेलवे फाइनेंस को अलग तरीके से देख पाना, जो रेलवे पॉलिसी है उसको एक बिजनेस अप्रोच के साथ, एक बिजनेस माइंड के साथ आगे बढ़ पाना, और जनरल रेवेन्यूज को पैसा मिल सके इसलिए रेलवेज को अलग रखना, ताकि रेलवेज के थ्रू जो भी कमाई आए उस कमाई से सरकार को पैसा दिया जा सके, ताकि जो जनरल Budget है उसमें पैसा हमको थोड़ा ज्यादा नजर आए। साथ साथ रेलवेज को अगर हम एक अलग Budget देंगे तो इससे नई रेलवेज को इंट्रोड्यूस करना, कैसे रेलवेज को और प्रॉफिटेबल बनाया जा सकता है, इस चीज के बारे में बातचीत करना, तो इन सब चीजों पे हम ज्यादा ध्यान दे पाएंगे। इसलिए 1924 से लेकर 2017 तक रेलवे Budget अलग दिया जाता था, जनरल Budget अलग दिया जाता था, और रेलवे Budget को बहुत हद तक पॉलिटिसाइज किया जाता था। तो भैया जो रूलिंग पार्टी होती थी वो वोट जीतने के लिए बोलती थी हम ये नई ट्रेन ला रहे हैं, हम ये नई ट्रेन ला रहे हैं, हम ये नई ट्रेन ला रहे हैं। रेलवे का मैनेजमेंट प्रॉपर तरीके से नहीं होता था। तो इन सब चीज़ों के चलते 2017 में सरकार ने बोला कि कोई अलग रेलवे बजट नहीं, अब railway budget is a part of general budget और रेलवे एक डिपार्टमेंट की तरह काम करेगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के। ओके, ये हो गया। तो ये चीज आपको समझ में आ गई कि भाई आपका रेलवे बजट को जनरल बजट से क्यों जोड़ दिया गया 2017 में। ठीक है, अब हम बात करते हैं constitutional provisions with respect to budget. हमारे बजट से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट Consitutional Provisions हैं इनको समझना जरूरी है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बजट से रिलेटेड क्या क्या लिखा हुआ है। पहली चीज आपको दोस्तों ये समझनी है कि देखिए लिखा है president shall in respect of every financial year cause to be laid before the house of parliament a statement of estimated receipts and estimated expenditure of the government of India for that year. यानी कि जो गया साल बीत रहा है, जैसे कि 1 फरवरी 2020 को बजट आया तो 2019-2020 का जो एस्टिमेटेड रिसिप्ट था और एक्सपेंडिचर था वो भी बताना है, और 2021-22 का जो आने वाला एस्टिमेटेड रिसिप्ट है, बजट है, वो भी बताना, और ये Consitutional Provisions है। दूसरा, no demand for a grant, आप Laxmikanth में चाहो तो पढ़ सकते हो parallelly. No demand for a grant shall be made except on the recommendation of the president. यानी कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से अगर आपको किसी स्कीम में खर्च करने के लिए पैसा निकालना है तो उसको आप बोलोगे ग्रांट, और इस ग्रांट की डिमांड की जाएगी। अभी इस डिमांड को लाने से पहले आपको प्रायर रिकमेंडेशन लेना पड़ेगा प्रेसिडेंट का। तो प्रेसिडेंट से प्रायर रिकमेंडेशन लेंगे तभी किसी एक पर्टिकुलर स्कीम से रिलेटेड कोई पैसा निकालना है, ग्रांट निकालना है, मिनिस्ट्री के काम के लिए पैसा निकालना है, तो आप डिमांड ऑफ ग्रांट मूव करोगे, लेकिन उससे पहले रिकमेंडेशन लोगे आप प्रेसिडेंट की। फिर तीसरी चीज, no money shall be withdrawn from the consolidated fund of India except under appropriation made by law. तो आपको पता है कि दोस्तों एक अप्रोप्रिएशन बिल आता है। अप्रोप्रिएशन का मतलब होता है कि भैया finally consolidated fund of India से पैसा निकालना है तो उसके लिए अप्रोप्रिएशन बिल पास कराना पड़ेगा। तो अप्रोप्रिएशन मतलब एक फाइनल परमिशन कि हाँ भाई हम पैसा निकाल रहे हैं कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से, इसलिए अप्रोप्रिएशन बिल पास हो रहा है। ओके, तो ये अप्रोप्रिएशन बिल लॉ के प्रोविजंस के हिसाब से पास होता है। प्रोविजन यही है कि लोकसभा के अंदर एक वोटिंग डाल के अप्रोप्रिएशन बिल को पास करा दिया जाता है। फिर भाई अगर कोई ऐसा मनी बिल है जो टैक्स को इंट्रोड्यूस कर रहा है तो उस केस में prior recommendation of the president चाहिए पार्लियामेंट में। तो मतलब पार्लियामेंट में टैक्स को इंपोज करने के लिए कोई मनी बिल लेके आया जा रहा है तो उसके लिए प्रायर रिकमेंडेशन चाहिए प्रेसिडेंट की। और ऐसा कोई भी बिल यानी मनी बिल को राज्यसभा में इंट्रोड्यूस नहीं कर सकते, ये तो मैं आपको पहले बता चुका हूं। फिर पांचवा पॉइंट है कि that no tax shall be levied or collected except by authority of law. तो ये तो बहुत ही कॉमन पॉइंट है कि भैया लॉ के हिसाब से आप कोई टैक्स को लेवी करोगे और कलेक्ट करोगे, उसके अलावा नहीं करोगे। पार्लियामेंट कैन नॉट रिड्यूस और abolish, sorry parliament can reduce और abolish a tax but can not increase it. ये वाला पॉइंट आपको समझ में नहीं आएगा।
छठा पॉइंट ध्यान से देखिए क्या बोल रहा है, पार्लियामेंट कैन रिड्यूस और abolish a tax but can not increase it. क्या मतलब है इसका? सब कुछ तो पार्लियामेंट ही कह रही है, थोड़ा कंफ्यूजिंग नहीं लग रहा है? मतलब कि पार्लियामेंट के पास ये ताकत है कि वो टैक्स को हटा सकता है, टैक्स को रिड्यूस कर सकता है, बट टैक्स लगा नहीं सकता है। क्या मतलब इसका? इसका मतलब दोस्तों ये है कि टैक्स को लगाना या टैक्स को बढ़ाना, this is a prerogative of executive. तो council of ministers headed by prime minister के पास ये ताकत है कि ये नया टैक्स ला सकते हैं, टैक्स को बढ़ा सकते हैं। लेकिन अगर council of ministers headed by prime minister अपनी मनमर्जी चलाते हैं, अनड्यू तरीके से, हार्श तरीके से टैक्स को बढ़ा रहे हैं, तो उस केस में पार्लियामेंट को एक ताकत दी गई है कि वो उस टैक्स को हटा सकते हैं, कम कर सकते हैं। लेकिन एक नया टैक्स को लगाना और टैक्स के रेट को बढ़ा देना ये पार्लियामेंट नहीं कर सकती। This is the prerogative of executive. But अगर पार्लियामेंट को लगता है कि एग्जीक्यूटिव अपनी हदें पार कर रहा है तो पार्लियामेंट उसको रोक सकता है। क्योंकि ये लिखा है ना कि पार्लियामेंट रिड्यूस कर सकता है टैक्स को, घटा सकता है, बढ़ा नहीं सकता। फिर भाई मनी बिल के केस में और ये जो पैसों के खर्चे वाली जो चीज़ है और बजट वाली चीज़ है उसके केस में भैया राज्यसभा और लोकसभा की आप कंपेरेटिव पावर्स देख लो। देखिए मनी बिल और फाइनेंस बिल, फाइनेंस बिल में दो तरीके के बिल है, finance bill type one, finance bill type two. आपको पता है फाइनेंशियल बिल टाइप्स वन या ऐसा कोई मनी बिल जो टैक्स लगा रहा हो, इसको आप राज्यसभा में इंट्रोड्यूस नहीं कर सकते, इसको केवल लोकसभा में इंट्रोड्यूस करना है। अगर डिमांड फॉर ग्रांट हो रही है, ठीक है, जैसे कि बी पॉइंट देखिए, सेवेंथ पॉइंट का B point, Rajya Sabha has no power to vote on demand for grants. इसका क्या मतलब है? डिमांड ऑफ ग्रांट मतलब कि पैसा खर्च करने के लिए आप वोटिंग डाल रहे हो, तो ये होता है डिमांड फॉर ग्रांट। तो किसी एक मिनिस्ट्री का इतना बजट है और उस मिनिस्ट्री के बजट का पैसा निकालने के लिए आपने डिमांड फॉर ग्रांट पास किया, ओके, तो यहां पे जो वोटिंग होगी वो केवल लोकसभा डालेगा, राज्यसभा के मेंबर्स डिमांड फॉर ग्रांट पे वोटिंग नहीं डाल सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद अगर कोई मनी बिल लोकसभा के पास जाता है पास होके, तो उसको चौदह दिन के अंदर वापस करना है राज्यसभा को। लेकिन यहां पे देखिए क्या लिखा हुआ है, Rajya Sabha should return the money bill और finance bill to the Lok Sabha within fourteen days. The Lok Sabha can either accept और reject recommendations made by Rajya Sabha in this regard. यहां पे एक्चुअली स्पेसिफिकली बजट के बारे में बात होगी, जो कि फाइनेंशियल बिल पार्ट वन और फाइनेंशियल बिल पार्ट टू मैं आपको समझा चुका हूं, तो उन दोनों को यहां मिक्स मत करिएगा, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। Financial bill part one, financial bill part two देखिए, यहां पे स्पेसिफिकली बजट की बात हो रही है। तो बजट से रिलेटेड अगर कोई फाइनेंस बिल है या बजट से रिलेटेड अगर कोई मनी बिल है और वो लोकसभा से पास होने के बाद राज्यसभा के पास जाता है, तो राज्यसभा को चौदह दिन के अंदर रिप्लाई देना पड़ेगा, ओके। और जो भी रिप्लाई राज्यसभा ने दिया है उसको चाहे तो लोकसभा माने, चाहे तो लोकसभा ना माने। यहां पे फाइनेंशियल बिल, मैं वो फाइनेंशियल बिल की बात कर रहा हूं जो बजट के साथ डील कर रहे हैं।
उसके बाद आठवां पॉइंट क्या बोल रहा है, the estimates of expenditure embodied in the budget shall show separately the expenditure charged on consolidated fund and expenditure made on consolidated fund. भाई यहाँ पे सबसे पहले तो आपको ये फर्क समझना पड़ेगा कि expenditure charged on consolidated fund क्या होता है, expenditure made on consolidated fund क्या होता है। Expenditure charged on consolidated fund को अगर मैं एक लाइन में आपको समझाऊं तो ये वो खर्चा है जो होना ही होना है। तो प्रेसिडेंट की सैलरी ये देनी ही देनी है, यूपीएससी के मेंबर्स चेयरमैन की सैलरी ये देनी ही देनी है, सुप्रीम कोर्ट के जजेस की सैलरी ये देनी ही देनी है। इनको आप वोट डाल के कम नहीं कर सकते। यानी कल की डेट में पार्लियामेंट के मेंबर्स का दिमाग घूम गया और उन्होंने बोला कि यार ये जजों को तो बहुत तनख्वाह जा रही है, इनकी तनख्वाह कम करो, तो मुंह उठा के वो उनकी तनख्वाह कम नहीं करते। That is charged expenditure, उतना तो खर्चा होना ही होना है। अभी Charged Expenditure पे लौट के आते हैं। तो भैया जब संविधान में संविधान में ये लिखा है कि जब बजट को रखा जाएगा, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट को लोकसभा में राज्यसभा में रखा जाएगा, तो वहां पे Charged Expenditure को अलग दिखाया जाएगा और एक्सपेंडिचर मेड को अलग दिखाया जाएगा। तो अगर आप कोई स्कीम चालू कर रहे हैं हेल्थ मिनिस्ट्री के अंदर कोविड नाइनटीन को टैकल करने के लिए, तो वो एक्सपेंडिचर मेड है। बट अगर आप प्रेसिडेंट की तनख्वाह दे रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट एडमिनिस्ट्रेटिव खर्चे को मीट कर रहे हैं, तो वो एक्सपेंडिचर चार्ज है। क्या क्या एक्सपेंडिचर चार्ज में आता है उस पर थोड़ी देर में आ रहा है। फिर भाई नवा पॉइंट है, budget shall distinguish revenue expenditure on revenue account from other expenditure. भैया रेवेन्यू एक्सपेंडिचर से बाकी एक्सपेंडिचर को अलग करना है। आप बोलोगे यार रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है? रेवेन्यू एक्सपेंडिचर एक ऐसा एक्सपेंडिचर होता है जहां पे कोई कैपिटल एसेट्स का फॉर्मेशन नहीं होता है। तो भाई सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज को सैलरी देनी है, तो कल की डेट में आप आईएएस बन जाओगे और ज्वाइंट सेक्रेटरी बन के, मान लो आईएएस बनने के बाद आपने सात आठ महीने सात आठ साल काम किया और ज्वाइंट सेक्रेटरी बन के आप केंद्रीय सचिवालय दिल्ली पहुंच गए। तो जब आप केंद्रीय सचिवालय दिल्ली पहुंचोगे तो आपको तनख्वाह जाएगी ना, देश भर में जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑफिसर्स उनको तनख्वाह जाती है ना। तो ये जो तनख्वाह है ना दोस्तों, ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, क्योंकि उसका सीधा सीधा कोई कैपिटल फॉर्मेशन नहीं है। अगर सरकार कोई स्कूल बनाती है, कॉलेज बनाती है, हॉस्पिटल बनाती है, तो वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, क्योंकि उससे एसेट्स बन रहे हैं। तो अगर कोई कैपिटल एसेट बना रही है सरकार, कोई एक ऐसी चीज बना रही है जो लंबे समय में काम आने वाली है, तो कोई मान लीजिए कि कोई बड़ा प्रोजेक्ट चालू है कि हाँ भाई कोई एयरपोर्ट बनवाने में सरकार खर्चा कर रही है, तो basically that is a capital asset, चूंकि एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है जिसके रिटर्न्स आएंगे, वो एक एसेट है। लेकिन भाई जो रनिंग खर्चे हैं, तो केंद्रीय सचिवालय में एसी चल रहे हैं, उसके बिजली का बिल जा रहा है, ये रनिंग खर्चा है, इससे कोई कैपिटल फॉर्मेशन नहीं हो रहा है। तो ये जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है जिससे कोई कैपिटल फॉर्मेशन नहीं होता है, कोई एसेट फॉर्मेशन नहीं होता है, वो बस डेली मर्रा के खर्चों में करना ही करना है। तो इस एक्सपेंडिचर को आप अलग से दिखाओगे जब आप बजट पेश करोगे।
और दसवां point, the expenditure charged on the Consolidated Fund of India should not be submitted to vote of Parliament, however it can be discussed in the Parliament. देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे हम लोग Charged Expenditure के बारे में बात शुरू करते हैं। दो तरीके के एक्सपेंडिचर हैं, एक है expenditure charged unconsolidated fund of India, expenditure made unconsolidated fund of India, ये दो हैं। तो चार्ज्ड में क्या होता है कि ये वो खर्चा है जिसके ऊपर वोट नहीं डाला जा सकता, इसे करना ही करना है। तो भैया प्रेसिडेंट की सैलरी देनी ही देनी है, प्रेसिडेंट के ऑफिस से रिलेटेड जो भी खर्चा है वो करना ही करना है, और वो होगा ही होगा, वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से निकाला पड़े निकाला जाएगा, उसके ऊपर किसी भी प्रकार की नोटिंग नहीं होगी। तो चेयरमैन और deputy chairman of Rajya Sabha, speaker and deputy speaker of Lok Sabha, इनके सैलरी और अलाउंसेस देने ही देने, इनके ऊपर वोटिंग नहीं हो सकती। जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट की सैलरीज, अलाउंसेस और पेंशन देने ही देने, पेंशन ऑफ जजेस ऑफ हाई कोर्ट देने ही देने, क्योंकि हाई कोर्ट के जजेस की जो सैलरी होती है, सर्विंग हाई कोर्ट के जो जजेस हैं उनकी जो सैलरी होती है वो स्टेट गवर्नमेंट के कंसोलिडेटेड फंड से आती है। लेकिन जो हाई कोर्ट के रिटायर्ड जजेस होते हैं उनकी जो सैलरी है वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ, उनकी जो पेंशन है हाई कोर्ट के जजेस की, हाई कोर्ट के रिटायर्ड जजेस की जो पेंशन है वो भाई कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से आती है। बट सर्विंग हाई कोर्ट के जजेस की जो सैलरी है वो consolidated fund of the state से आती है, उस रिस्पेक्टिव स्टेट से जहां पे वो काम कर रहे हैं। फिर भाई comptroller auditor general of India, इसकी सैलरी, अलाउंसेज एंड पेंशन ये कहां से जाएंगे? कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से। Chairman and members of UPSC, वो ऑर्गेनाइजेशन जिसने आपकी नींद उड़ा रखी है, उनकी सैलरी, अलाउंसेज और पेंशन कहां से जाएंगे? कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से। सुप्रीम कोर्ट के administrative expenses, comptroller and auditor general of India के ऑफिस के administrative expenses, union public service के कमीशन के एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस, और सुप्रीम कोर्ट में जो लोग काम कर रहे हैं, comptroller and auditor general of India में जो लोग काम कर रहे हैं, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन में जो लोग काम कर रहे हैं, उनके सैलरीज, अलाउंसेस और पेंशंस। चूंकि सुप्रीम कोर्ट के जो लोग काम करते हैं उनकी सर्विस कंडीशंस को सुप्रीम कोर्ट के जजेस डिसाइड करते हैं। Comptroller and auditor general of India के अंदर जो स्टाफ होगा उसकी सर्विस कंडीशंस को बहुत हद तक कैग अफेक्ट कर सकता है। Same goes for UPSC. तो इनके ऑफिस में जो लोग काम कर रहे हैं उनकी सैलरी, अलाउंसेस और पेंशन ये भैया चार्ज है on the consolidated fund of India. उसके बाद आप देखिए डेब्ट charges for government of India. अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने वर्ल्ड बैंक से लोन लिया है तो उस लोन के ऊपर जो इंटरेस्ट है उसके ऊपर वोटिंग नहीं हो सकती, वो इंटरेस्ट तो देना ही देना है। तो अगर जो भी हमने उधार उठा रखा है मार्केट से उसके ऊपर जो इंटरेस्ट है वो चार्ज है, वो तो देना ही देना, क्योंकि हमने उधार उठाया तो भैया वापस तो करना ही पड़ेगा उधार और उसके साथ इंटरेस्ट। सिंकिंग फंड चार्जेस, तो हमने कोई डेप्ट लिया है, उस डेप्ट को वापस करने के लिए अगर हमने अलग से कोई एक अकाउंट बनाया है और उस अकाउंट में पैसा डाला है कि हाँ समय आने पे ये डेप्ट हम इस अकाउंट से निकाल के वापस कर देंगे, तो ये सिंकिंग फंड चार्जेस सरकार को देने ही देने हैं।
लोन्स को उठाने में जो खर्चा है, डेप्ट को सर्विस करने में, रिडम्पशन करने में, वापस करने में जो खर्चा है, ये सरकार को देना ही देना, तो Charged Expenditure है। अगर किसी कोर्ट ने, हाई कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने या देश के किसी और भी कोर्ट ने कोई जजमेंट दिया, कोई डिक्री दी, कोई अवार्ड दिया, तो उस जजमेंट को इंप्लीमेंट करने में जो खर्चा आएगा वो Charged Expenditure उसको देना ही देना है। और पार्लियामेंट अपने हिसाब से किसी भी खर्चे को चार्ज डिक्लेयर कर सकती है। तो ये है दोस्तों आपका Charged Expenditure. अगली वीडियो में हम बात करेंगे कि इनैक्टमेंट की स्टेजेस क्या होती है बजट की, प्रेजेंटेशन ऑफ बजट कैसे होता है, जनरल डिस्कशन कैसे होता है, डिपार्टमेंटल कमिटीज कैसे स्क्रूटनी करती हैं, voting on demand for grants, passing of appropriation bill, passing of finance bill, इन सब चीज़ों की बात हम दोस्तों अगली वीडियो में करेंगे। थोड़ा सा डिटेल्ड है तो समझने में समय लगेगा, बट ठीक है, पूरा समझा के ही मानूंगा। Thank you for watching friends, have a great day. Video को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए अगर अब तक आपने नहीं किया है। Good bye.